Hello my dear friends, welcome to vMed Education. और आज जो रिजल्ट एनालिसिस करने वाले हैं वो हम Post Basic का करने वाले हैं। एक एक बच्चे को बताने वाला हूं कि आपको सीट कहां मिलेगी, कौन सा कॉलेज आप ले सकते हो, और लाइव प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा कि जो लास्ट ईयर का था, अ, सिनेरियो वो अब की बार कैसे सेट हो रहा है, ये हमें देखना है। और ये जो ऊपर वाली लिस्ट दिख रही है आपको, जो अभी मूवमेंट कर रही है, ये जो आपके नए रैंक वाइज लिस्ट है, रैंक वाइज मैंने इसको अरेंज किया है डिसेंडिंग ऑर्डर में। सबसे पहला फर्स्ट रैंक है 155 रैंक मार्क्स, जैसा कि मैंने आप, आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, जो मैंने वीडियो रिजल्ट एनालिसिस की पहले बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था। और एक बात और, मैंने उसमें ये भी बोला था कि जो, अ, Post Basic का एग्ज़ाम हुआ था उसमें 195 स्टूडेंट एबसेंट थे। तो आप इस लिस्ट में भी देखोगे कि 195 ही स्टूडेंट एबसेंट हैं। और मैं आपको बिल्कुल लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। और एडमिशन का जो पिछली बार देखो तुम, ये जो नीचे लिस्ट दिख रही है आपको, ये जो हिल रही नीचे वाली लिस्ट, ये last year first round counselling की है, नीचे वाली जो लिस्ट है। और दोनों मैं आपको, अ, स्क्रॉल करके दिखाऊंगा कि किस रैंक पर आपको कौन सा कॉलेज फिट बैठता है, और फिर अंदाज़ा आपने लगा लेना है। और ये ऊपर वाली जो लिस्ट है, मैं एक बार फिर बता दूं, ये कैटेगरी वाइज नहीं है। पिछली बार मैंने जो वीडियो डाली थी b.sc nursing के लिए, उन्होंने मेरी वीडियो को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया था, because of सभी बच्चों के फेवर में वो वीडियो नहीं थी, जिनके कम मार्क्स थे उनको तो ये था कि बस सर एक बार बोल दें कि एडमिशन हो जाएगा। बट मैंने सभी के लिए वहाँ पर लिस्ट एनालाइज करके सभी को एडमिशन के लिए नहीं बोला है, इसलिए कुछ बच्चों ने इसे स्ट्रॉन्गली क्रिटिसाइज़ किया। तो इसलिए मैं आपके लिए अभी लिस्ट लेके आया हूँ, दोनों लिस्ट प्रीवियस ईयर की भी अभी की भी, विद रैंक विद प्रूफ आपको दिखाने वाला हूँ। सो प्लीज़ लास्ट तक वीडियो देखना, और जहाँ पर भी आपका जितना मार्क्स हैं, जितना आपका रैंक बनेगा, उसके हिसाब से आपने बिल्कुल अंदाज़ा लगा लेना है। क्योंकि जो Post Basic का तो बहुत इजी हो जाता है एनालाइज करना, क्योंकि कॉलेज बहुत कम है और गवर्नमेंट कॉलेज तो और भी कम है। अब पीजीआई रोहतक की बात करें हम, ओनली 30 सीट पीजीआई रोहतक में हैं। थोड़ा लंबा वीडियो खींचने वाला हूँ Post Basic का, बहुत बच्चों ने वेट किया है Post Basic वालों ने, सो thank for that. और बहुत लंबा वीडियो खींचेगा ये, आपको पूरा डिटेल मैं देने वाला हूँ। और काउंसलिंग का गाइस, काउंसलिंग देखो, मैंने आपको पहले दिन ही बोल दिया था कि काउंसलिंग आपकी mbbs की काउंसलिंग के बाद होगी, जो ऑल इंडिया में नीट के थ्रू जितनी भी काउंसलिंग होनी है उनके बाद आपकी काउंसलिंग का नंबर आएगा, ये गारंटी है। और क्लास आपकी फिर, अ, दिसंबर के लगभग या फिर नवंबर के लास्ट तक स्टार्ट होगी।
सो लेट्स बिगिन, देखते हैं आज की इस रैंक लिस्ट को। और आपको अगर अपने मार्क्स का, अपने कॉलेज का अंदाज़ा हो जाए तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताना कि ये वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा। बहुत ही टाइम लगा के मैंने ये वीडियो बनाया है। So please please do like this video and subscribe my channel. Live proof देखे बिना और पूरा वीडियो देखे बिना आपने नहीं जाना है। और लास्ट में लास्ट में मैं आपको एक मॉप अप काउंसलिंग की भी लिस्ट दूंगा और उसके रिजल्ट देख के मॉप अप काउंसलिंग में जिसका एडमिशन हुआ है वो लिस्ट देख के आपका मतलब मन खुश हो जाएगा कि इतने नंबर में भी हमें pgims rohtak में पोस्ट बेसिक मिल सकती है क्या। So let's start, post basic वाला एनालिसिस करते हैं। तो सबसे पहले ये जो ऊपर वाली लिस्ट है मैं इसको सेट कर देता हूँ थोड़ा सा। ये रैंक और मार्क्स आपके सामने हैं। अभी लाइव तो नहीं हूँ मैं जो आपसे पूछ लूँ कि क्या आपको क्लियरली विजिबल है। तो नीचे वाली लिस्ट का एक बार दिखा देता हूँ। पोस्ट बेसिक राउंड फर्स्ट 221 और 222, ठीक है। तो अभी ये देखो, आप देख सकते हो पोस्ट बेसिक की ये लिस्ट है, नेम दिए गए हैं स्टूडेंट के, कैटेगरी देखो नीचे वाली लिस्ट में भी नहीं दी गई है और मैं कैटेगरी आपको दिखाने वाला भी नहीं हूँ और दी भी नहीं गई यहाँ पर। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो पिछली बार स्टूडेंट्स टॉप किया था 152 वाले स्टूडेंट ने, अब की बार टॉप कितना है 155, जो कि आप बिल्कुल लाइव देख सकते हो। ये बिल्कुल आप मतलब लाइव काउंसलिंग इसको समझ लो कि देखो सब कुछ आपको सामने दिख रहा है, ठीक है। 155, 152। उसके बाद लास्ट ईयर देखो नेक्स्ट कैंडिडेट था 137 का, उन 137 का इसको मैनेजमेंट की सीट मिली है। मैनेजमेंट की सीट इसको इसलिए मिली है, ये पक्का बॉयज़ मिलेगा, बॉयज़ को पीजीआई में अलाउ नहीं करते, ठीक है। और अब की बार सेकंड रैंक है 151 वाले का, फिर 149, 147। एक बार आप इन रैंक्स को देख सकते हो। देखो पिछली बार नंबर्स देखो स्टूडेंट्स के कैसे ग्रेजुअली कम हो रहे हैं बिल्कुल, बट अब की बार देखो 155, 151, 49, 47, 45, 43, 41। अब ये देखो गैप कितना है। पिछली बार देखो कैसा, पिछली बार का कितना वीक रिजल्ट था, अब की बार बहुत अच्छा बच्चों ने परफॉर्म किया है। बट गाइज आपका ये पोस्ट बेसिक कैसा रहता है, स्टूडेंट बहुत सारे स्टूडेंट एडमिशन के लिए पेपर देते हैं, बट फाइनल तक जाते जाते डॉक्यूमेंट बहुत कम स्टूडेंट्स के पास रह जाते हैं। तो ये भी आपका एक पंगा है जिससे बहुत सारे स्टूडेंट बीच से निकल जाते हैं और आपको एडमिशन लेना आसान हो जाता है। तो चलिए दोनों लिस्ट को मैं स्क्रॉल करता हूँ और अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे हो तो ये एनालिसिस की दोनों लिस्ट मैं आपके लिए वहाँ भी प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो चलिए स्क्रॉल डाउन करते हैं दोनों को, देखते हैं हो पाएगा नहीं।
चलो हो गया। अब ये कॉलेज और अपना रैंक, सबसे पहले ऊपर वाली लिस्ट में देखना अपना रैंक, नीचे देखना अपने मार्क्स, और यहाँ भी मार्क्स आप देख सकते हो कि 135 वाले का कहाँ हो रहा है, ये आपने सबने अंदाज़ा लगा लेना है एक बार। बाकी मैं लिस्ट आपको दे ही रहा हूँ, पूरा वीडियो ज़रूर देखना है, जिसका जितना मार्क्स है वो अपना अंदाज़ा लगा ले। ये देखो पिछली बार तो बहुत कम स्कोर किया था बच्चों ने, अब की बार देखो 128, 127, 126, ये आप देख सकते हो लाइव। मैं किसी को अपने ज़बान से ये नहीं बोलने वाला हूँ कि आपका एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में ऐसा बोल के देख लिया। तो जो ही मतलब मार पड़ती है ना बच्चों की, फिर पीछे लग जाते हैं सारे, सर ये आपने ये कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया, जैसे मैंने ही सब फेल करवा दी हूँ, ये वाला सिस्टम हो जाता है। तो ये देखो आप लाइव प्रूफ देख सकते हो। बहुत ज़्यादा तक देर तक देखने में तो आप बोर हो जाओगे, इसलिए मैं आपके लिए लिस्ट भी डाल दूंगा, बट वीडियो आपने पूरा वॉच करना है। जहाँ भी आपके नंबर आते हैं, जितने भी आपका स्कोर है, उसका रैंक आपने कमेंट करना है, ताकि मैं भी समझ जाऊँ कि किस बच्चे का कहाँ एडमिशन होने वाला है। चलो स्टार्ट देखो, देखते हैं, स्टार्ट कर रखा है मैंने पहले ही। देखो अब नीचे वाली लिस्ट में देखो 101 तक पहुंच गया, ऊपर वाली देखो कितनी स्क्रॉल हुई है, 115 भी नहीं आया है। तो गाइज अब की बार देख लो कितनी अप मेरिट लिस्ट है। हर साल देखो बच्चों में कितना कंपटीशन होता जा रहा है, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हो। और तभी मैं नर्सिंग वालों को बार बार बोलता हूँ, प्राइवेट में एडमिशन ले लो, प्राइवेट में एडमिशन ले लो, वरना एक साल के बाद फिर, एक साल के बाद फिर ten percent, twenty five percent competition फिर बढ़ जाता है और फिर आप लटक के बीच में रह जाओगे। सो मैक्सिमम मेरे को लगता है कि पोस्ट बेसिक के हमारे यहाँ पर प्राइवेट सीटें हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस में पोस्ट बेसिक इतने कॉलेजेस में नहीं है, ना तो डीडीयू करनाल में है और न ही जो दूसरा कॉलेज है सफ़ीदों में भी नहीं है। बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जिनमें नहीं है। तो आप ये देख सकते हो लिस्ट, नीचे वाली लिस्ट देखो 90 तक पहुंच गई, बट ऊपर वाली में 105। स्टूडेंट देखो पेपर देने वाले सेम है लगभग, बट मेरिट लिस्ट आप एक बार देख सकते हो। पिछली बार देखो 90 वाले को, हम्म, हाँ कॉलेज ऑफ 89 स्कोर देखो, college of nursing PGIMS Rohtak post basic nursing BCB category. तो अब की बार ये लगा लो कि 10 टू 15 मार्क्स इंक्रीज होंगे डेफिनेटली। अगर यहाँ पे 89 वाले का था तो अब की बार बीसीबी में अगर बात करें हम तो 98 के आसपास आप लगा सकते हो कि एडमिशन हो।
चलिए आगे चलते हैं। और देखो फिर ये सारे प्राइवेट कॉलेज आपको देखने को मिलेंगे यहाँ। यहाँ तक मेरे को लगता है गवर्नमेंट सीट या फिर जो हमारा महाराजा अग्रसेन है वो वाली सीटें सारी ख़त्म हो गई हैं। अगर आएगी तो एक आध दो अस्सी एस सी की सीट मिल जाएगी आपको। बट ये देखो सारी मैनेजमेंट, मैनेजमेंट पोस्ट बेसिक। अब बताओ गाइज, इससे ज़्यादा मैं क्या ही आपको लाइव प्रूफ दे सकता हूँ। ये देखो Maharaja Agrasen 84 marks, Maharaja Agrasen college of nursing Agrowa Hisar, Agrowa Hisar में 84 पे मिला था। तो अब की बार 84 में 15 मार्क्स ऐड कर लो आप, फिर आप देख लेना कितने में आपको एडमिशन मिल सकता है। बट ये रहता है कि आपका जो लास्ट लिस्ट मैं आपको दिखाने वाला हूँ मोपअप राउंड की, उसमें आप बिल्कुल शौक हो जाओगे गाइस कि इतने इतने में भी एडमिशन हो गया PGIMS rohtak में अनरिजर्व कैटेगरी में। तो उसका रीज़न मैंने आपको यही बताया है कि जो मोपअप मोपअप राउंड तक बच्चे आते हैं बहुत ही कम ऐसे होते हैं जो तब तक पेशेंस रख पाते हैं। ये आप देख सकते हो। चलो ज़्यादा देर तक मैं आपको ये नहीं दिखाऊंगा लिस्ट, फिर आप बोर हो जाओगे। चलिए एक बार वो जो मोपअप राउंड था, मोपअप राउंड आपको मैं शो कर देता हूँ। नीचे वाले लिस्ट को मैं अभी बंद करता हूँ, बाकी ये टेलीग्राम में पे पोस्ट करूँगा और सभी ने वहाँ पर जाके देखनी है। तब तक यहाँ आप रैंक देख सकते हो, चार सौ सड़सठ रैंक, 91, 91 मार्क्स। अब देखो पिछली बार की बात करें, देखो कितना गैप आ गया रैंक में। अब 500 के आसपास रैंक है 90 मार्क्स वाले बच्चे का। तो अभी मैं आपको क्या ही बताऊं, पिछ यही हाल नर्सिंग में था, नर्सिंग में भी यही था। लास्ट टाइम, अ, लगभग 3500 बच्चों ने पेपर दिया था, अब की बार दिया फिर 10,000 बच्चों ने। तो अब कहाँ जाएंगे इतने बेरोज़गार बेचारे, कहीं ना कहीं तो एडमिशन लेंगे। तो इसलिए मैंने वो लिस्ट थोड़ी हाई अप बोला था। बाकी, अ, पोस्ट बेसिक में आपको ज़्यादा घबराने की बात नहीं है, क्योंकि मैंने टोटल सीटें बताई थी आपको 1300 के करीब हैं। इतने बच्चे हर साल एडमिशन लेते हैं और आपका भी मेरे को लगता है कि बहुत कम बच्चे हैं जो विदाउट एडमिशन रह पाएंगे, और वो तो बहुत ही कम उनके मार्क्स होंगे। अराउंड 33 मार्क्स हमारा लास्ट नंबर है, जो लास्ट, अ, कैंडिडेट है उसके अराउंड 33 मार्क्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ये देखो, हाँ 37 सॉरी, रैंक है इसका 1574, 37 मार्क्स है। तो ये देखो लास्ट वाले में, अ, लगभग 500 बच्चों का तो कह नहीं सकता, अ, 500 क्या मतलब 1300 तो सीटें हैं आपकी, तो 1300 तक तो एडमिशन हो ही जाएगा। और कोई सा प्राइवेट कॉलेज मिले उठा लो, वरना नेक्स्ट ईयर फिर आपको कंपटीशन बढ़ा मिलेगा और फिर आप नेक्स्ट कंपटीशन का शिकार हो गए। ये देख सकते हो आप। और अभी मैं मोपअप राउंड काउंसलिंग दिखाने वाला हूँ आपको। सो ये लिस्ट देखो गाइस आप मोप अप राउंड की, ये पहले तो देख लो, बिल्कुल ऑफिशियल लिस्ट है दो हज़ार इक्कीस बाईस के सेशन की। ये देखो दो हज़ार इक्कीस बाईस mop up round post basic BSc nursing all government and private colleges की। और ये लिस्ट आपकी रिलीज हुई है इकतीस तारीख मार्च में 2022 में। पेपर कब हुआ था आपको आपका, और लिस्ट देखो कब तक आई है, तो कब तक एडमिशन होगा ये आप अंदाज़ा लगा सकते हो, मुझे बार-बार कहने की ज़रूरत ना पड़े। तो सबसे पहला ये देखो सीईटी का स्कोर है इस लड़की का, सुमन जसवाल, 106 मार्क्स, 106 मार्क्स। परसेंटाइल देखो आपके सामने है 76 percentile. College of nursing Rohtak PGIMS, देखो मिल गया, मिल गया 106 नंबर में। और उस लिस्ट में डेफिनेटली अगर आपको दे, आप देखोगे तो 106 में बिल्कुल नहीं मिलता। अब लास्ट राउंड तक, इसके बीच में एक सेकंड राउंड भी आया है, इस मोप अप राउंड ही आया है, तब तक देखो आप कितने नंबर में एडमिशन हो रहा। तो मैं BscNursing वालों को भी यही बोलूँगा, कई बच्चे ऐसे हैं वो देखते हैं लास्ट तक वीडियो, बहुत फॉलो करते हैं मेरे को, बहुत दिल से फॉलो करते हैं, ये भी वीडियो देख रहे होते हैं वो। तो मैं उनको बोलूँगा कि आप मोप अप राउंड तक ज़रूर रुकिए। आप जैसे वीडियोज़ में लास्ट तक कई बच्चे देखते हैं, अच्छे से देखते हैं, ऐसे ही काउंसलिंग में भी आपने लास्ट तक बने रहना है, डेफिनेटली आपका एडमिशन होगा, होगा, होगा। देखो नेक्स्ट एक सौ तरी, एक, एक सौ तीन नंबर प्रियंका, ये आप देख सकते हो 75 परसेंटाइल में भी college of nursing PGIMS Rohtak मिल रहा है। नेक्स्ट देखो 102 नंबर पर college of nursing PGIMS Rohtak, general category है, देखो बीच में देखो general category, general category, general category, ये देख सकते हो आप जनरल कैटेगरी। और नेक्स्ट देखते हैं जनरल का कहाँ तक हुआ, सिक्सटी, सॉरी सिक्सटी वाला तो अलग कॉलेज में चला गया, 72 परसेंटाइल तक friends college of nursing PGIMS Rohtak में एडमिशन हुआ है 72 परसेंटाइल तक। तो अब की बार थोड़ा आप लगा लो, तो आप अंदाज़ा एक बार खुद से लगाना आपने, मैं ये नहीं बताऊंगा कि किस किस का एडमिशन होगा, फिर मेरा सिर खाने लग जाते हैं बच्चे। चलो ठीक है। और देखो अदर कैटेगरीज की बात करें, ये ई डब्ल्यू एस वाला और बड़ा ये भी चक्कर रहता है ई डब्ल्यू एस वाला, ई डब्ल्यू एस वाला भी देख लेते हैं। ये देखो ई डब्ल्यू एस में वीरेंद्र सिंह कॉलेज, ठीक है, ये देख सकते हो आप। और भी स्टूडेंट्स मोप अप तक देखो कितने स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया है। महाराजा अग्रसेन में देखो 73 परसेंटाइल तक, जर्नल, जर्नल, अब जर्नल के देखो एक ही रैंक पर कई कई बच्चे हैं, ठीक है, 75 परसेंटाइल तो वहाँ ऊपर हुआ था। और देखो ये देखो महाराजा अग्रसेन 70 परसेंटाइल बी सी ए, तो ये भी लिस्ट मैं आपके लिए उसमें टेलीग्राम ग्रुप में डाल देता हूँ, तो ये भी आप देख लेना एक बार।
ये भी वीडियो आपके लिए टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा। ये इसमें पीछे थोड़ा लास्ट में एमपीटी वालों का भी आ गया है, सो जस्ट इग्नोर इट। और अगर आपको आज का सेशन अगर पसंद आया हो तो बिल्कुल थम्स अप करना है आपने। और नेक्स्ट फ्यूचर में कोई ऐसा अगर हेल्प हुई आपकी, कोई ऐसा सेशन बनाऊं मैं, तो वो आपके लिए लेके आऊँगा। बट जो गाइज मैं बीच बीच में इंफॉर्मेटिव टॉपिक्स डालता हूँ, आप वो ज़रूर देखा कीजिए, क्योंकि बच्चों को ये है कि काउंसलिंग काउंसलिंग वाली वीडियो देखते हैं, बट जर्नल उनको इन्फॉर्मेशन से कुछ नहीं है, पढ़ना लिखना नहीं है भाई साहब, बस हाँ एडमिशन हो जाए बस, यही चाहिए, बस यही चाहिए सर, बस एडमिशन हो जाए। बट बेसिक नॉलेज आपको आपने लेनी बहुत ही ज़रूरी है। और मैं बिल्कुल जीरो लेवल से, बेसिक लेवल से आपकी, जो वो नॉलेज है उसको ग्रो करना चाहता हूँ। So please pay attention on those videos also. So आज का सेशन हम यहीं पर फिनिश करते हैं और नर्सिंग वालों के लिए भी जल्द ही एक धमाकेदार सेशन लेके आना वाला हूँ। सो गाइज बने रहिए अपने साथ। Please do like this video and subscribe my channel. अगर जेन्युइन बात आपको बताई हो तो करना, अगर वरना नहीं करना। Thank you.